नमस्कार दोस्तों, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी से संबंधित हम तैयारियां कर रहे हैं दोस्तों। तो इसके अंतर्गत हम पढ़ रहे हैं हिंदी साहित्य का इतिहास, और हिंदी साहित्य के इतिहास में हमने पढ़ लिया था आदिकालीन साहित्य के अंतर्गत आने वाला रासो साहित्य, जैन साहित्य, और आज हम करेंगे आदिकालीन सिद्ध साहित्य। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देखेंगे कि सिद्ध कौन थे। दोस्तों अगर सिद्धों के बारे में हमें जानना है तो हमें सबसे पहले जानना पड़ेगा कि बौद्ध धर्म। तो बौद्ध धर्म में थी दोस्तों दो शाखाएं, एक का नाम था हीनयान और दूसरी थी महायान। तो जो महायान थी उसको अन्य नाम से देखिए क्या जाना जाता है, वज्रयान या सहजयान के नाम से भी उसे जाना जाता था। ठीक है, जो सहजयान थी उसी से क्या निकला, सिद्ध साहित्य निकला। सिद्धों का प्रवर्तन कहां से माना जाता है दोस्तों, बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा से। क्लियर है? तो देखिए नीचे देखिए क्या लिखा हुआ है कि जिन लोगों ने बौद्ध धर्म की शाखा महायान का प्रचार किया वे सिद्ध कहलाए। तो कौन लोग सिद्ध कहलाए? जिन लोगों ने बौद्ध धर्म की शाखा महायान का प्रचार किया। ठीक है, तो देखिए वो लोग क्या कहलाए, सिद्ध कहलाए। क्लियर है ना? तो चलिए अब हम आगे देख लेते हैं कि इसके बारे में कुछ और जानकारी थोड़ी सी प्राप्त कर लेते हैं कि क्या है ये सिद्ध, या सिद्ध कौन थे, या सिद्ध साहित्य क्या है, इसके बारे में देखिए थोड़ा सा चीजें और देख लेते हैं हम। ये कहते हैं कि सिद्धों ने वज्रयान मत का जो प्रचार है वो पूर्वी क्षेत्रों में बिहार से लेकर के असम तक किया। देखिए जब हम जैन साहित्य के बारे में पढ़ रहे थे तो उन्होंने कहाँ किया था अपने मत का प्रचार, तो उन्होंने अपने मत का जो प्रचार किया था वो किया था पश्चिमी भागों में। जबकि ये जो सिद्ध हैं इनका जो प्रचार कहाँ हुआ, इन्होंने किया पूर्वी क्षेत्रों में, बिहार से लेकर के असम तक। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज कई बार एग्जाम में पूछी जाती है कि वज्रयानियों ने अपने मत का प्रचार कहां पर किया या सिद्धों ने अपने वज्रयान मत का प्रचार कहां पर किया, तो ये हमें जानकारी होनी चाहिए। क्लियर है दोस्तों? दूसरी ये देखिए कि इन्होंने किस भाषा को अपनाया फिर, तो इनकी भाषा को नाम क्या दिया गया, वो नाम दिया गया संध्या भाषा। देखिए संध्या भाषा, तो इसको ये नाम किसने दिया है ना, इस भाषा को ये नाम संध्या भाषा मुनिदत्त व अद्वय वज्र ने माना है, संध्या भाषा माना है। लेकिन देखिए दोस्तों कुछ एक विद्वान इसको संध्या भाषा भी कहते हैं। तो जैसे पंडित विधुशेखर शास्त्री एक नाम है, उन्होंने बताया है कि ये जो भाषा क्या है, संध्या भाषा है, ना कि संध्या है। ठीक है दोस्तों, तो ये थोड़ी सी और जानकारी थी। आगे देखिए महत्वपूर्ण बिंदु आ रहा है कि बिहार के नालंदा और विक्रमशिला विद्यापीठ इनके अड्डे थे। तो देखिए कहां कहां पर ये थे, बिहार के नालंदा और विक्रमशिला, जो ये महत्वपूर्ण या जो विख्यात जो विद्यापीठ थे दोस्तों वो इनके क्या माने जाते हैं, अड्डे माने जाते हैं। और कहा यह जाता है कि जब बख्तियार खिलजी ने नालंदा और विक्रमशिला को क्या किया, तहस नहस किया था ना, तो उस वक्त क्या हुआ था, ये लोग एक तरीके से तितर बितर हो गए थे और कहते हैं कि ये भोट जो तिब्बत देश है वहां चले गए थे। अब जब वो वहां यहां चले गए थे तो वहां पर क्या हुआ, मेरी तिब्बत यात्राएं आपने पढ़ा है ना राहुल सांकृत्यायन जी का, तो वो जब भोट देश में थे वहां पर उन्होंने क्या देखा कि या वहां पर उनके उन्होंने इसके ऊपर एक तरीके से एक रिसर्च किया, वहां पर उन्होंने पाया कि जो सरप्पा हैं, है ना, वो ही क्या है, हिंदी के पहले कवि हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। क्लियर है दोस्तों कि जो बिहार का नालंदा विक्रमशिला विद्यापीठ थे, वहां पर इनके अड्डे थे। बख्तियार खिलजी ने जब उसको तहस नहस किया तब ये लोग वहां से भागने के लिए क्या हुए, बाध्य हुए, है ना। और देखिए बख्तियार खिलजी का जिक्र आ रहा है तो इसका मतलब वहां पर क्या हो गया था, मुस्लिम शासन की शासकों की ये बात कर रहे हैं, ठीक है ना, उस समय का ये आ, काल है, ठीक है। आगे देखिए, आगे कहता है कि वज्रयान में आकर महासुखवाद का, देखिए इसके इससे संबंधित कई बार प्रश्न पूछ लिया जाता है एग्जाम में, एनटीए में, यूजीसी नेट में, ठीक है, कि वज्रयान में आकर महासुखवाद का प्रवर्तन हुआ और प्रज्ञा और उपाय के योग से इस महासुख दशा की प्राप्ति मानी गई, इसे आनंद स्वरूप ईश्वरत्व ही समझना चाहिए। देखिए ये जो अंतिम वाली लाइन है, देखिए इसे आनंद स्वरूप ईश्वरत्व ही समझना चाहिए, इससे क्या अभिप्राय है? इससे मतलब ये होता है कि जो ये सिद्ध थे, है ना, या मतलब उस वक्त की जो के जो लोग थे वो क्या करते थे, आनंद स्वरूप ईश्वरत्व ये मत, समझते थे कि आनंद के जरिए, मतलब आनंद की ऐसी चीजें करके उससे क्या होगा, ईश्वर को पाया जा सकता है। और उसी ईश्वर को पाने की व्यवस्था को ये क्या कहते हैं कि उसको ये महासुख की दशा कहते हैं, जो ये सारा भोग विलास मतलब एक तरीके से, ठीक है, उसके जरिए ये कहां तक पहुंचना चाहते थे, ईश्वर तक पहुंचना चाहते थे। इसी बात को हम आगे कंटिन्यू करेंगे, विस्तार से जानेंगे। चलिए देख लेते हैं कि आगे क्या चीज है। देखिए आगे है कि सिद्ध और योगियों के विश्वास, यहां से हमें थोड़ा सा और क्लियर होगा कि इसका मतलब क्या है, जो हमने पीछे अपनी बात को थोड़ा सा प्रकाश डाल दिया उसके ऊपर कि ये चीज है। देखिए दोस्तों, ये पंचमकार में विश्वास रखते थे। तो ये पंचमकार क्या है, देखिए दोस्तों, दो ये है मांस, मछली, मुद्रा, मदिरा और मैथुन। तो कहने का अभिप्राय क्या है, जो ये पांच चीजें हैं, आपने देखा होगा जो भी सिद्ध योगी पुरुष होते हैं वो इन चीजों का एक तरीके से क्या करते हैं, त्याग करते हैं। लेकिन जो वज्रयानी थे या सहजयानी जिनको कहते हैं, उन्होंने क्या किया, उन्होंने इन चीजों को जरूरी समझा। मतलब ये भोग विलास की चीजें हैं ना, देखिए मदिरा है, मैथुन है, और आपका इसमें मुद्रा है, मछली है, मांस है। तो ये चीजें एक सिद्ध और योगी पुरुष का भी सेवन कर सकता है इन चीजों का, ठीक है, स्त्री का सेवन कर सकता है। मैथुन से क्या अभिप्राय है, मतलब स्त्री सेवन एक तरीके से, है ना। तो ये क्या करते थे, ये इन चीजों में विश्वास रखते थे। क्लियर है। तो इसको ये क्या मानते थे कि यही क्या है, ईश्वर तक पहुंचने के लिए ये चीजें जरूरी हैं, ठीक है ना। तो अगला है देखिए कि तंत्र साधना में विश्वास। तो ये तांत्रिक, जैसे आसाराम बापू वाला टाइप हो गया था ना, तो ठीक वैसे ही है, है ना। तो उसमें ये विश्वास रखते थे। आगे कि सिद्धि प्राप्ति के लिए स्त्री सेवन आवश्यक, ये बात हमने पहले ही कर ली थी कि ये कहते हैं कि सिद्धि अगर प्राप्त करनी होगी तो स्त्री का भोग करना ही पड़ेगा, है ना, ठीक है। तो ये है दोस्तों। आगे देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, इसके बारे में बहुत ही सुंदर उन्होंने बात कही है कि कैसा ही शुद्ध और सात्विक धर्म हो, गुह्य और रहस्य के प्रवेश से वो किस प्रकार विकृत और पाखंडपूर्ण हो जाता है, वज्रयान इसका प्रमाण है। तो दोस्तों ये लाइन भी कई बार एग्जाम में पूछी जा सकती है कि ये किसकी पंक्ति है और किसके संबंध में कही गई है। ठीक है, तो इसके बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए कि कितना ही सात्विक धर्म क्यों ना हो, जब उसमें विकृतियां आ जाती हैं या विकार आ जाते हैं तो क्या हो जाता है, वो एक तरीके से वो पाखंडपूर्ण हो जाता है। ठीक है, तो इसका उदाहरण क्या है, इसका उदाहरण इन्होंने वज्रयान को माना है या जो सहजयान है उसे माना है। तो ये थे दोस्तों सिद्ध साहित्य से को पढ़ने से पूर्व की सिद्धों के बारे में थोड़ा सा जानना, उनके विश्वास आस्थाएं क्या थी, वो क्या समझते थे, क्या वो सोचते थे। क्लियर है दोस्तों? चलिए अब हम देख लेते हैं कि जो सिद्ध साहित्यकार एवं साहित्य हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि यही चीजें थी उस वक्त, क्या था, फिर कुछ चीजें ऐसी हैं जो क्या हैं कि रचनाएं भी उस वक्त रची गई हैं जिन जो हिंदी साहित्य के लिए एक तरीके से क्या है, उन्होंने एक मार्ग प्रशस्त करने की कोशिश की है। सिद्धों की संख्या चौरासी मानी जाती है, लेकिन उन चौरासी सिद्धों में से कुछ एक जिन्होंने जिनकी रचनाएं हमारे पास उपलब्ध मिलती हैं या यूं कहें जो ज़्यादा प्रतिष्ठित हैं, उनके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं कि उन्होंने कितना सा साहित्य प्रदान किया हिंदी साहित्य के लिए। ठीक है दोस्तों, चलिए देखिए, सबसे पहले नाम आता है इसमें, सबसे सर्वप्रमुख जो नाम है सरप्पा। तो जैसे पहले भी जिक्र आया कि जब राहुल सांकृत्यायन भोट देश में थे तो उस वक्त उन्होंने माना कि जो सबसे पुराने कवि हैं वो कौन है, वो सरप्पा हैं। तो ठीक है, तो उन्होंने उन इनका समय क्या माना है, सात सौ उनहत्तर ईस्वी। तो मैक्सिमम जो अन्य विद्वान हैं वो फिर इसी को स्वीकार करते हैं कि नहीं ये बात कहीं ना कहीं सही है। ठीक है, ज़्यादातर क्या मानते हैं कि सात सौ उनहत्तर ईस्वी जो राहुल सांकृत्यायन जी ने माना है वही क्या है, सरप्पा का समय है। क्लियर है दोस्तों? तो इन्हें हिंदी का प्रथम कवि कहा जाता है, ये हमने उस वक्त भी पढ़ लिया था जब हम हिंदी के प्रथम कवियों के बारे में पढ़ रहे थे, है ना। तो इनका अन्य नाम देखिए ये क्या है, सरोज वज्र और राहुल भद्र। तो कई बार एग्जाम में हो सकता है पूछ लिया जाए तो आपको ये चीज भी याद रखना जरूरी है। तो इनकी रचना दोहाकोश अपभ्रंश भाषा में रचित है। देखिए जो इनकी प्रमुख रचना है उसका नाम क्या है, दोहाकोश, और भाषा क्या है उसकी, अपभ्रंश भाषा। और इसका संपादक कौन था, डॉक्टर प्रबोध चंद्र बागची। तो ये दो तीन चीजें महत्वपूर्ण हैं, इनकी रचना का नाम, किस भाषा में और इसका संपादन किसने किया, प्रबोध चंद्र बागची ने। और इनके द्वारा रचित जो ग्रंथ बताए जाते हैं वो मेनली कितने बताए जाते हैं, बत्तीस बताए जाते हैं, लेकिन उनमें से जो प्रमुख है दोस्तों वो है दोहाकोश ही। क्लियर है? तो ये था सरप्पा के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अगले जो साहित्यकार हुए दोस्तों वो हुए हैं शबरप्पा। तो देखिए जब सबसे पहले सरप्पा थे, सरप्पा के बाद क्या थे, शबरप्पा। तो ये क्या माने जाते हैं, ये माने जाते हैं किसके शिष्य, सरप्पा के शिष्य। ठीक है ना, जो सरप्पा सबसे प्रमुख थे या यूं कहें पुराने थे, प्रमुख तो नहीं पुराने थे, और उन्होंने अपना शिष्य किसको बनाया आगे, शबरप्पा को। ठीक है, और इनका जन्म है देखिए सात सौ अस्सी ईस्वी, तो उनका क्या था सात सौ उनहत्तर, इनका है सात सौ अस्सी। ठीक है, इनकी पुस्तक का नाम है चर्यापद और इसकी भाषा जो है वो है अवहट्ट भाषा। क्लियर है दोस्तों? देखिए जो पहले कौन थे? पहले हमारे सरप्पा थे, तो सरप्पा की जो भाषा थी वो अपभ्रंश थी, लेकिन इन्होंने अपभ्रंश का जो परवर्ती रूप है, है ना, वो क्या है? वो अवहट्ट है। तो इनकी भाषा क्या है? शबरप्पा की अवहट्ट भाषा है चर्यापद की। तो ये भी हो सकता है कई बार पूछ ली जाए, तो आपको ये छोटी छोटी चीजें हैं पर याद करना बहुत जरूरी है। ठीक है दोस्तों, अगला देखिए लुईपा, इनका समय है 733 ईस्वी। हालांकि ये क्या माने जाते हैं, एक तरीके से छोटे हैं शबरप्पा से, लेकिन शबरप्पा के ये शिष्य हुए। ठीक है, शबरप्पा ने अपना शिष्य किसको बनाया? देखिए सबसे पहले सरप्पा थे, सरप्पा के शिष्य हुए शबरप्पा, शबरप्पा के शिष्य हो गए आगे अब लुईपा। ठीक है, फिर बोलता है कि सिद्धों में इनका स्थान सर्वोच्च माना जाता है। देखिए ये सबसे महत्वपूर्ण बात है कि सिद्धों में सर्वोच्च स्थान, सबसे ऊंचा जो स्थान था वो किसका था? वो था लुईपा का। और इसीलिए कहा जाता है कि जो उड़ीसा के राजा और मंत्री थे, है ना, उस वक्त के, वो क्या हो गए थे? वो इनके शिष्य हो गए थे। तो उस वक्त जो उनके राजा और मंत्री थे, राजा था उस टाइम दारिकपा, दारिकपा, ठीक है, दारिकपा, और उनके मंत्री थे डेंगीपा। तो वो क्या हो गए थे? वो लुईपा के शिष्य बन गए थे, इतने सिद्ध थे ये। अगले देखिए दोस्तों, इनकी जो प्रसिद्ध पंक्ति है वो है का तरवर पंचविडाल चंचल चीये पैठो काल। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है इनकी दोस्तों, कई बार एग्जाम में इसको पूछ लिया जाता है। जो मिलान वाले प्रश्न आते हैं वहां पर हम देखते हैं कि इस तरीके का प्रश्न पूछ लिया जाता है कि ये पंक्तियां किसकी हैं। तो इसके बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए दोस्तों कि ये पंक्तियां किसकी हैं। अक्सर इनको पूछ लिया जाता है किसी भी एग्जाम में, तो हमें थोड़ा सा इनको देखना है। हालांकि हम जो जितनी भी पंक्तियां हैं, जो आदिकालीन पंक्तियां हैं, चाहे वो जैन साहित्य की हो, चाहे सिद्ध साहित्य की हो, चाहे नाथ साहित्य की हो, उनको हम क्या करेंगे, उनके लिए हम एक स्पेशल क्लास और एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे दोस्तों। तो आप बने रहिए हमारे Hindi Sahitya Warta चैनल में। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं अगली जो अगले जो साहित्यकार हैं देखिए वो हैं डोम्भिपा। तो इनका जन्म है दोस्तों 840 ईस्वी के लगभग, और इनके गुरु का नाम है विरूपा। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा अब क्या हो गया, चेंज हो गया। हालांकि जो पीछे वाली स्लाइड में हमने देखा सबसे पहले सरप्पा थे, तो उनके जो शिष्य कौन हुए, शबरप्पा। तो शबरप्पा के जो आगे हुए लुईपा, और लुईपा का सबसे ऊंचा स्थान है अब है डोम्भिपा। तो डोम्भिपा के गुरु का नाम है विरूपा। क्लियर है दोस्तों? तो इनके जो 21 ग्रंथ माने जाते हैं और जिनमें से प्रमुख डोम्बी गीतिका, योगचर्या और अक्षर द्विकोपदेश है। तो ये तीन इनके प्रमुख हैं। हालांकि 21 इनके ग्रंथ हैं, लेकिन इन तीन को क्या माना जाता है, प्रमुख माना जाता है। क्लियर है दोस्तों? अगला जो नाम है ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, कण्हप्पा। तो जो कण्हप्पा थे देखिए इनका जन्म 820 ईस्वी माना जाता है और इनके गुरु कौन थे, जालंधरपा थे। तो ये पा थोड़ा सा अलग हो गया, इसको आप इकट्ठे कर लीजिए, जालंधरपा। ये क्या थे, ये इनके गुरु थे। और इनके दोस्तों कितने ग्रंथ बताए जाते हैं, 74 ग्रंथ बताए जाते हैं, जिनमें अधिकतर जो इनके ग्रंथों में क्या पाया जाता है कि दार्शनिक विषय है, दार्शनिकता है उनमें, है ना। तो ये कण्हप्पा के बारे में था। देखिए राहुल सांकृत्यायन महापंडित जी क्या कहते हैं इनके बारे में, वो कहते हैं कि कण्हप्पा पांडित्य और कवित्व में बेजोड़ थे। ये बात किसने कही है, राहुल सांकृत्यायन जी ने। ठीक है दोस्तों, तो ये था सिद्ध साहित्य। सिद्ध साहित्य के अंतर्गत आने वाले साहित्यकार।
अगली वीडियो में हम देखेंगे नाथ साहित्य के बारे में। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।